Hi developers, so data structure with JavaScript के इस पार्ट में हम लोग बात करने वाले हैं Binary Search Tree की एक बेसिक क्लास की। यहाँ पे हम लोग एक basic class, basic structure ready करेंगे Binary Search Tree के लिए एंड एक Node class भी बनाएंगे। अब आप यहाँ पे क्वेश्चन पूछ सकते हो कि बस एक बेसिक क्लास ही क्यों बनाएंगे, कुछ ऑपरेशन क्यों नहीं परफॉर्म कर रहे। देखो, जैसे कि हर एक Data Structure के अंदर बहुत सारे ऑपरेशंस होते हैं, ऐड करने के लिए, रिमूव करने के लिए, ट्रैवर्स करने के लिए, सर्च के लिए, सॉर्ट के लिए। इसी तरीके से Binary Search Tree के अंदर भी नोड को अपडेट करने के लिए, ऐड करने के लिए, सर्च वगैरह करने के लिए बहुत सारे ऑपरेशंस होते हैं, राइट। और ये सारे के सारे ऑपरेशन थोड़ा थोड़ा टाइम टेकिंग है, तो इसीलिए एक वीडियो के अंदर ये सारे के सारे ऑपरेशंस आ भी नहीं सकते। इसी वजह से मैं वीडियो के इस पार्ट के अंदर बस एक बेसिक स्ट्रक्चर रेडी करूंगा, ताकि आने वाले हर एक पार्ट के अंदर मैं आपको एक स्पेसिफिक ऑपरेशन करके दिखा पाऊं। जैसे कि जो नेक्स्ट वाला पार्ट रहेगा उसके अंदर नोड को ऐड करने का, फिर उससे नेक्स्ट वाला पार्ट रहेगा उसके अंदर ट्रेवर्स करने का, या फिर सर्च करने का, फिर शॉर्ट करने का, ऐड करने का, डिलीट करने का, इस तरीके के बेसिकली ऑपरेशन आते रहेंगे हर एक वीडियो के अंदर, और हमारा बेसिक स्ट्रक्चर यहाँ पे रेडी हो ही जाएगा। अगर आपको ये नहीं पता कि Binary Search Tree के अंदर, बाइनरी ट्री के अंदर, एक नॉर्मल ट्री Data Structure के अंदर क्या डिफरेंस होता है, तो लास्ट वाला पार्ट बिल्कुल देखना आपके लिए जरूरी है, because वहाँ पे मैंने बहुत सारी टर्मिनोलॉजीज एंड इन सब के बीच में डिफरेंस वगैरह बताए हैं। वहाँ पे काफ़ी सारे इंटरव्यू क्वेश्चन भी आपके क्लियर होंगे। सो, यहाँ पे हम लोग, जैसे मैंने आपको बताया, एक क्लास बनाएंगे BST के लिए। BST का मतलब क्या है कि Binary Search Tree, और उसके बाद में चेक करेंगे कि हमारा ट्री Empty है या नहीं है। और लास्ट में एक और क्लास भी बनाएंगे नोड के लिए, because जब भी हम लोग किसी ट्री Data Structure के साथ में खेलते हैं ना, तो सारा का सारा गेम नोड्स का ही होता है। सो, ये जो नोड वाली क्लास होगी ना, छोटी सी क्लास होगी, ये क्या करेगी, जब भी हमें नोड को ऐड करना होगा या फिर नोड को कोई ऊपर ऑपरेशन, ऑपरेशन परफॉर्म करवाना होगा, तब ये हमारे यूज में आएगी। अभी के लिए स्ट्रक्चर का पार्ट है, इसलिए मैं यहाँ पे इसको बना के रेडी कर दूंगा। ऑलराइट, सो करते क्या है, सबसे पहले एक बार के लिए Binary Search Tree समझ लेते हैं। Binary Search Tree का मतलब ये होता है कि एक जो ट्री की नोड होगी ना, जैसे कि ये एक नोड है, अगर इसके चाइल्ड हैं वो मैक्स चाइल्ड दो ही हो सकते हैं, मैक्स टू चाइल्ड हो सकते हैं, और जो लेफ्ट चाइल्ड रहेगा ना वो सबसे छोटा रहेगा। जो हमारा लेफ्ट चाइल्ड है वो सबसे छोटा रहेगा, उसके बाद में हमारा रूट रहेगा एंड सबसे बाद हमारा राइट चाइल्ड रहेगा। ठीक है, जैसा कि अगर मैं आपको इन सबको हटा के एक ट्री बना के दिखाता हूँ, जैसा कि मेरे पास यहाँ पे टेन है, ठीक है, ये हमारी नोड ए है, पेरेंट नोड है, इसकी एक लेफ्ट नोड होगी, एक राइट नोड होगी। ठीक है, सो अगर इसकी तीन नोड हैं इस तरीके से, इसकी तीन नोड बन गए ना यहाँ पे, तो ये Binary Search Tree नहीं है, अब ये बाइनरी ट्री है। लेकिन अगर इसके अंदर मैं ये खोल दूँ कि ये पाँच है और ये पंद्रह है, तो लेफ्ट साइड हमारा सबसे छोटा, बीच में हमारा जो पेरेंट है वो हमारा मिडिल वैल्यू, और जो हमारा राइट साइड वाला वो सबसे बड़ा। तो ये एक स्मॉलेस्ट एग्जाम्पल है Binary Search Tree का। अब मैं अगर इसको यहाँ पे इस तरीके से कर देता हूँ तो क्या ये Binary Search Tree नहीं है? डेफिनेटली है। इसके अंदर तीन है, इसके अंदर छः है, तो इसमें कुछ गलत नहीं है। इसकी देखा जाए तो लेफ्ट एंड राइट दो ही नोड है, और इस पांच की भी लेफ्ट एंड राइट दो ही नोड है। इसके अंदर सबसे छोटा ये, फिर इसका पेरेंट, और फिर ये सिक्स। और अगर मैं इसका टू रूट की बात करता हूँ तो फाइव, उससे बड़ा टेन, उससे बड़ा फिफ्टीन, सब की सब सेटिस्फाई हो रही हैं, और यही हमारा बाइनरी Search Tree होता है। ऑल राइट, सो अब हम लोग क्या करने वाले हैं, एक बेसिक क्लास बना के रख देंगे और जब भी हमारा बेसिक क्लास बनेगी ना, तो हमारा रूट भी रहेगा वो भी हमारा नल रहेगा। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, जो हमारी टॉप क्लास होती है, इसको सबसे सबसे ऊपर वाले को, इसको बोलते हैं हम लोग रूट। और रूट भी हमारा बाय डिफॉल्ट क्या रहता है, नल रहता है। सो इसको हम अभी के लिए नल ही बना के रखेंगे। सो, मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक क्लास बना लेता हूँ एंड uh, इस क्लास के अंदर मैं सिंपली यहाँ पे करता हूँ Binary Search Tree इस तरीके से, ठीक है। एंड उसके बाद में हम मैं इसके लिए एक वो भी बना लेता हूँ, uh, एक ऑब्जेक्ट भी बना लेता हूँ और यहाँ पे मैं कर देता हूँ B S T binary search tree and ये बेसिकली एक यहाँ पे ऑब्जेक्ट होगा Binary Search Tree क्लास का, ठीक है। यहाँ पे टी आर आएगा, सॉरी गाइस, इस तरीके से, एंड इसको मैं यहाँ पे पेस्ट भी कर देता हूँ। ओके, सो इसके अंदर जब भी हम लोग एक क्लास बनाते हैं, कंस्ट्रक्टर बना सकते हैं और कंस्ट्रक्टर हमारा कब एग्जीक्यूट होगा, जैसे ही हमारी क्लास कॉल होगी, बेसिकली जैसे इसका ऑब्जेक्ट बनेगा। ऑल राइट, सो इसके अंदर हम लोग हमारा जो रूट नोड है उसको डिफाइन कर सकते हैं, दिस डॉट रूट डिफाइन कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट क्या वैल्यू रखना चाहते हो, बाय डिफॉल्ट जो हमारी जो सबसे पहली वैल्यू होती है वो रूट भी हमारा नल होता है, बिकॉज तब तक हमारा ट्री बनना स्टार्ट ही नहीं ही नहीं हुआ होता, ठीक है। सो इस तरीके से हमारे रूट को बाय डिफॉल्ट हम लोग क्या कर देंगे, नल रख लेंगे। ऑल राइट, हमने इसको नल रख लिया, ये ठीक है। अब ना बहुत बार बीच में हमें ये चेक करना पड़ेगा कि हमारा रूट कहीं नल तो नहीं है। जब आप एक नोड को डिलीट कर रहे होगे, उसको ट्रैवर्स कर रहे होगे, उस टाइम पे आपको चेक करना पड़ता है कि आपका रूट नल तो नहीं है, इवन जब आप नोड्स वगैरह ऐड भी करते हो तब भी। तो उसके लिए भी हम लोग एक फंक्शन बना सकते हैं, इसका मैं यहाँ पे नाम रख लेता हूँ इज ट्री Empty, ठीक है, Empty. और इसके अंदर मैं यहाँ पे सिंपली क्या करूंगा, चेक कर लूंगा, रिटर्न कर दूंगा यहाँ पे। और रिटर्न के लिए मैं क्या कर दूंगा, अगर मेरा this dot root equal to triple equal to null है, तो इसका मतलब है कि हमारा ये जो रूट है ये हमारा नल है। आप बोलोगे यार ये तो हमने अभी नल ही डिफाइन करा है, बट यहाँ पे जैसे हमने इस ट्री Empty Tree फंक्शन में ना यहाँ पे ऐड नोड वगैरह के एंड ऐड क्या कहते हैं रिमूव नोड के, इस तरीके के बहुत सारे फंक्शंस बनेंगे, तो रूट हमेशा Empty नहीं रहेगा। अगर हम लोग स्टार्टिंग में कोई ऑपरेशन नहीं करेंगे तब Empty रहेगा, या फिर हमने सारी सारी नोड्स को डिलीट कर दिया तब Empty हो सकता है, राइट। सो ये फंक्शन हमारे आगे काम में आने वाला है। अभी सिंपल सिंपल चीजें बना रहा हूं ताकि Binary Search Tree आने वाली वीडियोस के अंदर आपको टफ ना लगे। अगर मैं एक ही वीडियो में सब कुछ बना दूंगा तो आपके लिए थोड़ा सा पजल वाली चीज हो जाएंगे। बेसिक लेवल से स्टार्ट करना चाहता हूँ। ऑलराइट, सो ये चीजें बना दी हमने। अब हम लोग इसको चेक कैसे कर सकते हैं कि ये जो हमारा Binary Search Tree है ये Empty शो कर भी रहा है कि नहीं कर रहा। अगर मैं यहाँ पे कंसोल करता हूँ, कंसोल डॉट वोन या फिर कंसोल डॉट लॉग, और यहाँ पे करता हूँ B S T dot is tree empty. और अब आप इसको चेक करोगे ना ब्राउजर के ऊपर यहाँ पे, तो आप यहाँ पे देख सकते हो इसने ट्रू रिटर्न कर दिया, दैट मीन्स कि ये एम्प्टी है। इस क्लास के अलावा हमें एक और क्लास भी चाहिए होती है, उस क्लास का आप नाम रख सकते हो नोड या फिर ट्री नोड, जो भी आपको ठीक लगे उसका नाम आप रख सकते हो। बेसिकली शॉर्ट नेम नोड इसका बेटर लग रहा है यहाँ पे। सो, इसके अंदर भी कंस्ट्रक्टर बना सकते हैं। ये नोड क्या होती है मैं आपको अगर यहाँ पे दिखाऊं, अगर मैं एक सिंपल ट्री बना देता हूँ, जैसे कि मैंने बना दिया यहाँ पे ए, ये बी एंड ये हो गया इसका सी। तो ये हमारी एक नोड होती है अपने आप में, ठीक है। और जब ये इनिशियली बनती है ना, ठीक है, इसके अंदर तो कुछ वैल्यू हो सकती है, इसकी लेफ्ट और राइट के अंदर भी तो कुछ वैल्यू हो सकती है, बट जैसी सबसे पहली वैल्यू इसके अंदर आएगी तो यहाँ पे और यहाँ पे तो कोई वैल्यू होगी नहीं, ये तो बाय डिफॉल्ट नल होगी, राइट, मानते हो। तो इसके अंदर हमें तीन चीज डिफाइन करनी पड़ेगी। सबसे पहले हमारी नोड की वैल्यू। सो मैं यहाँ पे कंस्ट्रक्टर में लेता हूं इस तरीके से, दिस डॉट वैल्यू, यानी कि इसकी वैल्यू वेल पैरामीटर से लूंगा। जैसे मैं लोग इसकी नोड की क्लास बनाऊंगा ना तभी इसकी वैल्यू आ जाएगी, यहाँ पे मुझे कंस्ट्रक्टर के अंदर मिल जाएगी। उसके बाद में इसके लेफ्ट एंड राइट भी हमें चेक करने हैं, this dot left equal to null and same इसी तरीके से this dot right equal to null. All right, so ये हमारी बेसिक एक स्ट्रक्चर रेडी हो गया है। उसके बाद में हम लोग अब ऑपरेशंस के ऊपर काम करना स्टार्ट कर सक, आ, कर सकते हैं। यहाँ तक अगर आपके पास कोई क्वेरी है, क्वेश्चन है तो मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हो। And guys please support me by subscribe my channel and share this video with friend and अगर पॉसिबल हो पाए तो फीडबैक uh, देना अच्छे से कि आपको चीज़ें समझ में आ रही हैं कि नहीं आ रही हैं। uh, जो मैं वीडियोस बना रहा हूँ, सो इससे मुझे काफ़ी हेल्प मिलेगी। अगर मुझे कुछ तरीके में चेंज करना है, वीडियो को शॉर्ट या लेंथी करना है तो मुझे अपने ओपिनियन दे सकते हो। जैसा मुझे लगेगा कि यार काफ़ी सारे लोग सेम ओपिनियन दे रहे हैं, दो तीन लोग भी सेम ओपिनियन दे रहे हैं, तो मैं उसके हिसाब से उसमें कुछ चेंजेस कर दूंगा। Thank you guys, thank you so much for watching this video.